नमस्कार दोस्तों, good morning all of you, welcome to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, UPSSSC के द्वारा जो लेखपाल भर्ती प्रक्रिया है उसको लेकर एक बहुत बड़ी खबर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि लेखपाल की जो एलिजिबिलिटी थी, जो लोग पेट क्वालिफाई करेंगे वही जो है लेखपाल के लिए एलिजिबल होंगे। तो उसके चलते जो है खुशखबरी ये है कि जल्दी शॉर्टलिस्ट कर सकता है आयोग। आयोग जो है आनन फानन में जितने भी लोग पेट एग्जाम दिए थे सबको जो है फॉर्म भरने का मौका दे दिया था। लेकिन अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे शॉर्टलिस्ट कर सकता है आयोग। तो अब आयोग जो है शॉर्टलिस्ट कर सकता है कि कितने परसेंटाइल तक लोग जो है लेखपाल में बैठ सकते हैं, उसके लिए मैं आपको इस वीडियो में विस्तार से बताने वाला हूँ। तो जितने भी लोग अभी तक चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और बेल बटन पर क्लिक कर देंगे, क्योंकि Exam store लगातार आपके लिए लेटेस्ट अपडेट और प्रतियोगी परीक्षाओं की भी तैयारी कराता है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट स्टार्टेड। तो गाइज यहाँ पे जो जानकारी मिल पा रही है मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। UPSSSC LEKHPAL EXAM 2022 जल्दी शॉर्टलिस्ट कर सकता है आयोग। सबसे बड़ी खबर जो है आपको मैं बता रहा हूँ। तो पेट आवेदनकर्ता को जल्दी शॉर्टलिस्ट कर सकता है आयोग। जानिए कब हो सकती है उत्तर प्रदेश चकबंदी लेखपाल की परीक्षा। संपूर्ण खबर जो है आपको मिलेगा यूपी लेखपाल भर्ती के बारे में, जिसमें कई प्रकार के आवेदनकर्ताओं के प्रश्न के जवाब जो है हम आपको देने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यूपी लेखपाल एग्जाम के बारे में उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती के अंतर्गत सबसे यानी अभी हाल ही में कुछ दिन पूर्व जो है लाखों आवेदनकर्ता, लगभग आपके पास 10 लाख आवेदनकर्ता हो सकते हैं, जो करने में समस्या का सामना करना पड़ा है, क्योंकि इसकी लास्ट डेट जो है 28 जनवरी थी और जिसको लेके काफ़ी स्टूडेंट्स काफ़ी परेशान थे फ़ोटो सिग्नेचर को लेके। और ऐसे में विभाग ने परीक्षा की अंतिम तिथि से पहले ही नोटिस में बता दिया था कि आवेदन की तिथि को जो है 4 फरवरी तक कर दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आवेदन की तिथि कितने तक कर दी गई है, 4 फरवरी तक आपको करेक्शन करने की डेट थी, ठीक है, इसमें थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है। जिसके बाद लाखों आवेदनकर्ताओं जो है जो छूटे जा रहे थे उन्हें भी भरपूर समय मिल गया है, उन्होंने भी अपने आवेदन कर दिए हैं। पर ऐसे में उपलब्ध जो है यूपी लेखपाल भर्ती में बहुत दिनों से कुछ न कुछ समस्या आ रही है। अब हम लोग बात करते हैं नीचे जो है इसमें शॉर्ट लिस्ट के बारे में मैं आपको बता दूंगा, और साथ में मैं ये भी आपको बता देता हूँ कि इसका एग्ज़ाम जो है आपका चुनाव के बाद यानी 10 मार्च के बाद ही आप लोग का जो है बोर्ड नोटिस जारी करेगा, उसके बाद ही आप लोग का एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। यानी मार्च के लिए जो है लास्ट वीक में आपको नोटिस मिल जाएगी, जिसमें आपको पता चल जाएगा कि आपका एग्ज़ाम जो है कब तक होगा। ठीक है गाइस, तो इस वीडियो में यही जानकारी मिल पा रही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।